मेरे लिए भगवान है वो, उनके वजह से आज मेरी तबीयत भी अच्छी है और मैं सेहतमंद हूँ।
नमस्कार दर्शकों, आप सभी जानते हैं कि हकीम साहब ने एक मुहिम की शुरुआत की है जिसके तहत जो लोग हकीम साहब से जुड़े हुए हैं, जो लोग हकीम साहब के नुस्खे अपना रहे हैं, उनके पास हम जा रहे हैं। और इसी पहल की शुरुआत दिल्ली से हुई, उसके बाद हम लखनऊ गए, कुरुक्षेत्र गए, हरियाणा गए, यहाँ तक कि हम लोग अब पहुँच गए हैं मुंबई, जहाँ पे हमारे तमाम दर्शक हमारा इंतज़ार कर रहे थे और हम भी उनसे मिलने का इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि हम ये जानना चाहते हैं जो मुंबई वासी हैं वो हकीम साहब से जो जुड़े हुए हैं वो कौन-कौन से नुस्खे हकीम साहब के अपना रहे हैं, कैसे वो खुद का ख्याल रखते हैं और हकीम साहब के नुस्खे अपना के वो खुद को कितना सेहतमंद बना रहे हैं। तो चलिए इसी दौरान हम मिले हैं जय प्रकाश जी से जो मुंबई वासी हैं और सीधा चलिए उनसे बातचीत करते हैं, जानते हैं उनकी सेहत का राज। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
Thank you.
Sir आपकी उम्र कितनी है, आपके घर में कौन-कौन है, आप क्या करते हैं?
अच्छा, मेरा उम्र 64 है। मेरे घर में मेरी बीबी है, दो बच्चे हैं और मैं रिटायर आदमी हूँ। अभी घर में हूँ अभी।
जी।
हाँ,
हकीम साहब से आप कैसे जुड़े और आपको क्या कुछ बीमारी थी?
हकीम साहब से मुझे लीवर का प्रॉब्लम होने लगा, गैसेस वगैरह होते थे और वो ऊपर चढ़ते थे और सिर एकदम जाम होता था पूरा। मैं डेली में टीवी देखता हूँ ना, तो हकीम साहब के Sehat Aur Zindagi में देखना चालू किया था और उसमें बताते थे हर एक बीमारी के नुस्खे वगैरह बताते थे। तो मुझे लगा चलो आज वही चैनल लगाएंगे और देखना चालू करेंगे।
जी।
तो उसमें वो अपना लीवर के बारे में उसने बताया था, ऐसे ऐसे नुस्खे हैं, जैसे ये जीरा है, बड़ी है और दो तीन चीज़ें अदरक है वगैरह। वो नुस्खे मैं देखता था और थोड़े थोड़े यूज़ भी करता था। उसमें क्या हुआ, थोड़े थोड़े दिन मुझे अच्छा लगा, गैसेस वगैरह थोड़ा थोड़ा कम होने लगा। तो मैं सोचा था कि चलो Unani से ज्वाइन हो जाएंगे।
तो सर आपको जो तकलीफ़ थी वो हकीम साहब से जुड़ के क्या ठीक हो गई है?
हाँ, मेरी ठीक हो गई है जुड़ के।
जी जी।
हाँ,
आपने कौन सा नुस्खा अपनाया था, कौन सी मेडिसिन खाई थी आपने?
मैं ये अदरक, बड़ी साहब और ये अजवाइन वगैरह खाते थे डेली, वो चालू था। और उसके बाद मैं यहाँ पे क्लिनिक में ज्वाइन किया Unani में, तो उसमें डॉक्टर ने चेकअप किया तो बोले आपको लीवर का प्रॉब्लम है, गैसेस वगैरह है, इसके लिए आपको पी केयर नाम की दवा है वो देना चालू किए थे।
जी।
और वो पहले 15 दिन तो मेरे को कुछ पता नहीं चल रहा था, बाद में धीरे धीरे इम्प्रूव होने लगा।
जी।
और मैं अभी 3-4 महीने खा रहा था, उसमें और अच्छा लगा, तो मैं सोचा कि चलो यही दवा चालू रखेंगे।
जी।
हाँ।
तो सर, आप जब Unani की तरफ गए, आपने जब घरेलू नुस्खे अपनाए, तो आपको ये नहीं लगा कि ये तो बहुत लंबा ट्रीटमेंट हो जाएगा, मैं इतना इंतज़ार कैसे कर लूँ?
हाँ, ऐसा तो नहीं लगा, मेरे को विश्वास हो गया कि ये नुस्खा अच्छा है, आगे यूज़ करेंगे तो और तबीयत अच्छी हो जाएगी।
जी। क्या आपने और लोगों तक भी ये नुस्खे पहुंचाए? हकीम साहब जो बताते हैं, और लोगों की भी आपने मदद की है?
अच्छा, क्या होता है कि आदमी को विश्वास मांगता है, विश्वास के द्वारा आदमी आगे बढ़ जाता है।
हाँ, बिल्कुल।
हाँ, 4-5 दिन मैं 2-3 दिन से मिला दोनों को, और उसने बताया उनको Unani के बारे में थोड़ा नॉलेज दिया।
तो आपने उन्हें बताया हकीम साहब के नुस्खे भी बना के क्या आपने दिए उन्हें, या दवाई आपने उन्हें बताई जो हकीम साहब बताते हैं?
नहीं नहीं, हाँ, मैंने खुद ने बताई उनको, और उसने भी यूज़ किया नुस्खे वगैरह, तो उनको पी केयर बताई थी।
हाँ हाँ। कौन सी दवाई बताई थी आपने? पेट के लिए।
हाँ, पेट के लिए।
तो उनका पेट अभी ठीक है?
वो ठीक है उनका।
जी। तो पहले और अब में आपको अपनी हेल्थ में कितना फ़र्क दिखता है सर?
पहले और पहले बहुत थोड़ा हेल्दी नहीं था, अभी बहुत इम्प्रूव हो गया। थोड़ा थकान भी नहीं आती है, और मेरे जो रिपोर्ट वगैरह अच्छे आते हैं पहले से। जैसे गर्म चीज़ वगैरह कुछ खाता था, अखरोट वगैरह, मेरे को तकलीफ होता था, तो अभी नहीं हो रहा है।
जी जी। हकीम साहब के लिए क्या कुछ कहना चाहेंगे, कोई मैसेज?
हकीम साहब के लिए बहुत भगवान हम बोल रहे हैं, मेरे लिए भगवान है वो। उनके वजह से आज मेरी तबीयत भी अच्छी है और मैं सेहतमंद हूँ।
बिल्कुल सर, हमारी पूरी टीम की तरफ से और Sehat Aur Zindagi और हकीम साहब की तरफ से यही दुआ है कि जितनी आपकी उम्र बढ़ती जाए आप और ज़्यादा सेहतमंद होते जाए।
हाँ हाँ।
अपना वक्त हमें देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर।